कि आपको पता है भूतियर रेविस्टेशन के बार में कर दिंगे कि आप तू जार जारी मिल जाए अगर नहीं बत इस वीडियो को पूरत देखें कि मत करना और तक देखें तो मैं हुझे एक खान आपका सभागत है तो यस वीडियो को लाइक कर देने चनल को सब्सक्राइग विठीटे से भरी हुई है जो बहुत करने जाना है तो इस वीडियो को बिन किसी बख्वास की इस्टार करते हैं तो राच चाट दे वीडियो पैरनोर्मल एक्टिवीच के बारे में आप से बात की जाए तो हो सकता है कि आपको किसी फिलम या सीरियल की याद आ जाए जहां आपने ऐसे सीनी सीन्स देखे होंगे जहां आज हम आपको भारत के आठ ऐसे रिल्वे स्टेशन के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में लोग का कहना है कि यहां पैरनोर्मल एक्टिवीच कम है सूज किया जा सकता है हाला कि विग्यान इन बातों को सभीकार नहीं करता है लेकिन लोगों का मानना है कि यहां कुछ तो है तो हमारे पहले नमबर पर है यह रविंदर स्रोवर मेट्रो स्टेशन पस्चिम बंगाल कॉलकात्ता के इस मेट्रो स्टेशन को लेकर कई परनोर्मल एक्टिवीटीज की कहानिया है यहां रात साड़े दस बजे अंती मेट्रो चलती है उसके बात स्टेशन विरान हो जाता है कई वार लोगों ने महसूस किया है कि यहां अचानक ही कोई साय ट्रैक के बीच पर गट होता है और पलक जपकते गायब हो जाता है इस मेट्रो स्टेशन पर कोई लोग जान भी दे चुके हैं दूसरे नमबर पर है यह बैंगुन कोडोर स्टेशन पस्चिम बंगाल पस्चिम बंगाल का यह है रैलवे स्टेशन भूदय कहानियों के चलते 42 सालों तक बंद था आज भी शाम ढलने के बाद लोग इस स्टेशन पर जाने से डरते हैं इसके बारे कहानी है कि यहां के स्टेशन मास्टर ने एक राध पट्रियों को बीच किसी महिला के साए को देखा और इसके बाद उसकी मृत्यू होगी उसके बाद से यह भूते स्टेशन माना जाने लगा तीसरे नमबर पर है यह बडोग स्टेशन हिमाचर परदेश यह एक टनल है टरनल नमबर 33 बडोक स्टेशन के बगल में स्थित है कहा जाता है कि यहाँ पर आक्सर ही पैरनोर्मर आक्टिवीज देखी जाती है इस टरनल का निर्मान ब्रिटिश इंजीनियर करनल बडोज ने किया था उन्होंने इसी टरनल के पास खुद कुशी कर ली थी तब से यह दावा किया जाने लगा कि करनल बडोक की आत्मा इस टरनल में रहती है चोथे नमबर पहये चितुर स्टेशन अंद्रपरदेश अंद्रपरदेश के इस स्टेशन को लेकर भी तमाम भूत्य कहानिय कहीं जाती है ऐसी कहानिया है कि यहां CRPF के एक जवान को RPF और TTE ने मिल कर खूब पिटाई की जिससे उसकी मृत्य हो गई इस घटना के बाद उस से उस मृत्य की आत्मा न्याय के लिए स्टेशन भर भटकती है पांच में नमबर पहये नैनी स्टेशन उत्रपरदेश उत्रपरदेश में नैनी स्टेशन के बारे में कहा जाता है कि यहां पर अक्सर ही रात के समय स्टेशन और रेलवे ट्रैक पर कुछ अजीब सी चीज़ें देखने को मिलती है ऐसी कहानी है कि स्टेशन के पास थी त्नैनी जेल में बहुत सारे फ्रीडम पाइटर्स बन थे जिनने खुब टॉचर किया जाता था और बाद में उनकी मृत्ति हो गई चेवे नमबर पहई लुद्याना स्टेशन पंजाब लुद्याना स्टेशन पर भी पैरनॉर्मल एक्टिविटीज के बारे में कहा जाता है हाला कि यहाँ पूरे स्टेशन की बजाए केवल एक काउंटर है जिसे भूचिया कहा जाता है दावा किया जाता है कि यहां के reservation counter पर एक सुभाश नाम का व्यक्ति बैढ़ था था वह काम से बे इंतहा प्यार करता है इसी वज़े से उसकी मोत के बाद उस कमरे में जो भी काम करने के लिए गया उसे तमाम प्रशानियों से जूँजना पड़ा साथ में नमबर पर है दवार का sector no metro station दिल्ली के दवार का sector no metro station के बार में लोगों ने दावा किया है अक्सर ही यहां रात को गाड़ियों के पीछे एक महीला का साय दिखाई देता है यही वज़े है कि लोगे देर रात इस metro station पर जाना अवॉइड करते है तो हमारे आठवे नमबर पर है यह mg road metro station दिल्ली गुरु गुराम के इस metro station पर भी लोग paranormal activities को महसूस करने की बात करते है इस बारे में कहा जाता है कि कुछ साल पहले यहां एक महीला की मोत हुई थी लोगों का मानना है कि वह अब भी यहां भटकती है हाला कि इन सब बातों में विज्ञान कहीं से शामिल नहीं है ऐसे में इन paranormal activities को पूरी तरह से सही मानना उचित नहीं होगा इन सबी बातों को आप लोगों की कहानी भी मान सकते हैं और सफर का बेख़ॉफ आनद ले सकते हैं हम जो भी वीडियो बनाते हैं हम किसी को अंध्रिक स्वास को बढ़ावर नहीं देते हैं ना है किसी जाल्पावर को किसी को भी ठेस में पोचातें तो हम बस ये एंट्रेंटमेंट और सच्छी घड़नों पर अधायद पर बनाते हैं हमें किसी पर्वियां दमिश्वाइश को पढ़ावड नहीं देते हैं अगर नहीं अच्छी लेगी तो आपके लिए ही तो हम सब करते हैं तो इस वीडियो को जुरूर जोरो से लाइक करें तो चैनल के बटन तो दबा ही देना हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी जब तक हम वीडियो प्लोड करते रहेंगे यूटूब पर तो वीडियो आईगे प इसले शनवार को थोड़ा ने ड कतम हो गया तक है तो शनवार को आईगी तो आगी तो इस वीडियो को लाइक करना है चले को सबस्क्राइब आए करना तो मिलते हैं टाटा वाई वाई